Youth peace foundation एक इनिशिएटिव है जो सोसाइटी में humanity और peace के कल्चर को डेवलप करने के लिए काम कर रहा है। अलग अलग प्रोग्राम्स, ट्रेनिंग्स, वर्कशॉप के जरिए Youth Peace Foundation युवाओं को मानवता और शांति के लिए जागरूक करके पीसफुल और बेहतर समाज बनाने के लिए प्रेरित करता रहा है। Health एंड हाइजीन YPF का एक प्रमुख campaign है, जिसमें YPF के वॉलंटियर्स देश भर में स्कूल, कॉलेज और लोगों के बीच जाकर जागरूकता फैलाने का काम करते हैं। आने वाले कल में पर्यावरण को बचाए रखने के लिए भी YPF active है, जिसमें पौधे लगाना और पर्यावरण को बचाने के लिए बच्चों को प्रेरित करना शामिल है। जरूरतमंद लोगों के लिए फ्री आई कैंप लगाकर व प्राकृतिक आपदा में प्रभावित लोगों की मदद के अभियान चलाकर YPF मानवता के भाव से सबको मिलजुल कर आगे बढ़ने का मैसेज दे रहा है। बीते 21 सितंबर YPF ने भारत के कई हिस्सों में इंटरनेशनल peace डे सेलिब्रेट किया। YPF ने यह दिन walk for peace, plantation for peace और मैसेज फॉर peace के जरिए सेलिब्रेट किया। YPF ने इस दिन भारत के 25 से ज्यादा शहरों में 60 से अधिक इवेंट ऑर्गेनाइज किए, जिसमें 32,000 से ज्यादा लोगों ने सीधे भाग लिया। साथ ही लाखों लोगों की संख्या में लोग इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट और सोशल मीडिया के जरिए Youth Peace Foundation के peace फेस्ट से जुड़े। इन इवेंट्स में भारत के कुछ खास शहरों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया, जैसे दिल्ली, पुणे, हैदराबाद, बेंगलुरु, कोलकाता, मुंबई, रांची, जयपुर, चंडीगढ़, बरेली, अलवर, बांदीकुई, भरतपुर, बेवर, जालंधर, रोहतक, करनाल, मुजफ्फरपुर, बहादुरगढ़, अंबाला और बाराबंकी शामिल हैं।
सभी जगह वॉक फॉर peace और प्लांटेशन फॉर peace के बाद मैसेज फॉर peace में अंतर्राष्ट्रीय शांति वक्ता प्रेम रावत जी के शांति संदेश के जरिए लोगों ने एक कदम बढ़ाया शांति की ओर। एक संदेश जो संसार के लोगों की जिंदगी में एक संभावना से रूबरू करवा रहा है कि शांति संभव है, कहीं भी कभी भी। ये संदेश है प्रेम रावत जी का, जो पिछले 5 दशकों से अलग अलग माध्यमों से संसार के लोगों तक पहुंच रहा है। आज उनके संदेश 24 घंटे सातों दिन एक ही जगह उपलब्ध हैं और इस संभावना को संभव कर रहा है टाइमलेस टुडे। टाइमलेस टुडे एक ऐप है। आज संसार के लोग इस ऐप को बढ़ चढ़कर सब्सक्राइब कर रहे हैं। YPF भी इस ऐप को भारत में लोगों के बीच पहुंचाने में सहयोग कर रहा है।
मैं YPF से जुड़ी हुई हूँ और एक ऐप है ये टाइमलेस टुडे, जिसमें हम लोग सभी हेल्प कर रहे हैं, लोगों को इसके बारे में बता रहे हैं कि इसका मेन मोटो स्टार्ट करने का क्या है।
टाइमलेस टुडे बेसिकली एक ऐप है जिसकी सहायता से आप कभी भी कहीं पर भी जो प्रेम रावत जी का मैसेज है आप उसको सुन सकते हैं। आपको सिर्फ एक एक्टिव इंटरनेट की ज़रूरत है और आप मैसेज को आप कहीं पर भी बड़ी आसानी से सुन सकते हैं।
ऑल ओवर वर्ल्ड कहीं भी कोई भी प्रोग्राम होगा, हम लोग हर जगह नहीं जा सकते। अब हम इस ऐप के थ्रू वो प्रोग्राम घर बैठ के इजीली घर पर ही सुन सकते हैं।
काफ़ी लोग समझना चाहते हैं और वक्त के साथ, technology के साथ वो अपने आप को ढालना चाहते हैं। They are enjoying the experience.
इस ऐप में आप प्रेम जी के अलग अलग विषयों पर उनके संदेश को देख व सुन सकते हैं। साथ ही उनके देश दुनिया में होने वाले इवेंट्स को भी आप लाइव एंजॉय कर सकते हैं। आप इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज ही डाउनलोड करें टाइमलेस टुडे ऐप, क्योंकि शांति संभव है, कहीं भी कभी भी।